इसकार दोस्तों स्वागे था आप सभी का इस वीडियो में हम सभी लोग हिंदी का प्रेट्री सेट हल करेंगे इस प्रेट्री सेट में आपको हिंदी के 50 महायतपूर परश्ण मिलेंगे जो की बेरी इंपोर्टेंट है तो चलिए इस प्रेट्री सेट को हल करते हैं अगर आप संयासी इसी तरह लिखा जाएगा बाकी ये तीनू विकल्ब गलत हैं। तो राजेंद्र सब्द में जो संद्र है वो गुढ़ संद्र है और गुढ़ संद्र का सूत्र होता आदगुढा। चलिए णेस्ट कुषिचन निम लिखित में इसे कौंसा सब्ध कर्मधारे समास का उधारण है तो इसका जो सही विकल्फ होगा आ दो आप सेने अंधुक अंधुक जो है कर्मधारे समास का उधारण ही कर्मधारे उधर जो है अंदकूप है चले निश्कूशन निम्लिखित में करिदंत अवे का एक परकार नहीं है तो इसका जो सही विकल्भ होगा आपसन भी भूत काली करिदंत नहीं होता है पूर्व काली करिदंत तत काली करिदंत और पूर क्रिया बोधक एक करिदंत अवे का परकार है चले निश्कूशन देखते हैं प्रवाल किसका प्रयावाची है तो प्रवाल जो है वो मूंगे का प्रयावाची है आपसने सही है निश्कूशन आवरल सब्द का बिलोम क्या हो तो आवरण सब्द का विलूम जो होता है वो अना आवरण होता है आपसे नेश्च कुशन विस्वामित्र नाटक के लेखक कौन है तो विस्वामित्र नाटक के जो लेखक है उदे प्रकास भट्ट है उदे संकर भट्ट सारी उदे संकर भट्ट है चलिए नेश्च कुशन द चारणड़ दास चोर नाटक्रित है हभीव तन्बीर का नेट्ट कुश्चन तेरा बैभो देखो या जीवन का करंदन देखो यह पंक्ति किसका है तो यह पंक्ति जो है महादेवी बर्मा का है आप्सन थी और महादिवी बर्मा को आधनी युक की मीरा भी कहा जाता है Next question देखते हैं आलोग पर्व निवंद के रचनाकार कौन है तो आलोग पर्व निवंद के रचनाकार जो है वो हजारी परसाद दिवेदी जी हैं आपसन भी Next question फोर्ट विलियम कालेज के अस्थापना किस बर्स हुई थी तो फोर्ट विलियम कालेज के अस्थापना आठारा सो इस भी में हुई थी नेट्स कुशन देखते हैं नागरी परचाड़ी सभा के अस्थापना कब हुई थी नागली पचाड़ी सबाक के स्थापना 1893 में हुई थी next question देखते हैं निम्न मेंसे किस कभी को अभ्रंस का बाल मीक कहा जाता है तो स्वेमभू को जो है वह अभ्रंस का बाल मीक कहा जाता है चले next question देखते हैं पाउम चरिव किसकी रचना है तो पाउम चरिव स्वेम भूग की रचना है नेश्ट कुशन देखते हैं आचार राम चंदर सुकल ने भक्तिकाल के निमलिकित कभियों में से किसे सबसे कम महत दिया है तो कभिर दास को सबसे कम महत दिया आचार राम चंदर सुकल ने भक्तिकाल में चलिए नेस्ट कुश्चन देखते हैं अश्ट शाप के प्रमुक का भी नंददास किस के सिस्य थे तो नंददास जी जो थे वो बिठल नाज जी के सिस्य थे आपसन सी जे संकर परसाथ की किर्थियां किस विकल्प में है तो जे संकर परसाथ की जो किर्थियां है वो है जरना, लहर, धुरुपसामनी और चंदगुक्त आफसन भी किस सब्तक के संकलित कभी है इसका सही विकल्प हो जाएगा आफसन सी तीसरे सब्तक के किदार नाच सिंग जो है तीसरे सब्तक से सम्बंदित है सन उनिस वे क्याउन में प्रकासित दूसरा सब्तक में कौन सी कभीत्री सामिल है तो इसका जो सही विकल्प होगा आफसन सी सकुन्तला माथूर सकुंतला माथूर दूसरे सब्तक की कवित्री है वहीं दूसरे सब्तक की कवित्री कीरती चौधरी है और इसके बाद चौधरी में सुमन राजे है सिरी निवास द्वारा रचित नाटक नहीं है तो इसका जो सही विकल्ष होगा कल कवतिक रूपक का रचना सिरी निवास द्वारा नहीं किया गया है बल्कि कल कवतिक रूपक की रचना परताब नरायन मिसरेने किया है नेस्ट कुशन क्रिशन गीतावली गरंथ के रचना कार कौन है तो इसका जो सही विकल्ष होगा आपसन भी तूसी दास नेस्ट कुशन देखते हैं किस रासो गरंथ को आलाखंड की नाम से जाना जाता है आलाखंड की नाम से जाना जाता है जगनिक का प्रमाल रासो नेस्ट कुशन देखते हैं पंडित चंद धर्म सर्मा गुलेरी ने किसको पुरानी हिंदी का पर्थम कभी सुविकार किया है तो पंडित चंद धत सर्मा गुलेरी ने पुरानी हिंदी का प्रसम कभी राजा मुंज को सुविकार किया है नेस्ट कुश्चन प्रविता भास हिंदी से क्या आसा है तो प्रविता भास हिंदी से आसा है अभ्रहन से आपसन डी नेस्ट कुश्चन देखते हैं निम लिखित में से सुमेलित कीजिए उपन्यास और उसके रचनाकार हैं तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं अलमा कब उतरी जो उपन्यास है वो महित्री पुस्पा का है और चपर जो है जै प्रकास करदम का है मुक्त पर्व जो है वो मुहन दास नमिसराय का है और आवा जो है वो चित्रा मुद्कल का है तो इस तरह से उपन्यास और रचनाकार का मिलान हो गया चलिए नेस्ट कुश्चन देखते हैं शूर्दास प्रेम चंद जी के किस उपन्यास के मुख पात्र हैं तो सूर्दास जो प्रेम चंद जी के मुख पात्र हैं वो रंग भूम में है आप संडी नेस्ट कुईशन साधना गद्य काब किस ने लिखा तो साधना गद्य काब जो लिखा है राधा किस नदास ने आप सं पर चादनी जो यत्रा ब्रतांत वो निर्मल बर्मा का है आपसन सी ठेले नेश्ट कुशन देखते हैं पड़ोस की खुसबू यत्रा बृत के लेका कौन है तो इसका जो सही विकल्ब होगा आपसन भी राम दर्फ मिस्रा पड़ोस की खुसबू यत्रा पार्शुव्यंग निबंद के लेखक जो है निबंद संग्रा के लेखक जो है वह हरिशंकर परसाई जी आप संडी नेट्स कुश्चन मधुमालती की रचनाकार कौन है तो मधुमालती की रचनाकार मंझन है आप संडी नेट्स कुश्चन इन में से जाइसी की कौन सी रचना नहीं है जाइसी की जो रचना नहीं हो चित्रा वली है आखरी कलाम अखरावट और पदमावद ये जाइसी की रचना है चित्रा वली जाइसी की रचना नहीं है बलकि ये उस्मान की रचना है उस्मान चलिए नेस्ट कुईशन देखते हैं देहाती दुनिया की रचना कार कौ साथ मिस्राने नेस्ट कुईशन देखते हैं निम्न में कौन सी रचना नागारजुन की नहीं है तो नागारजुन की रचना ये नहीं है मैं तुम्हें सौपता हूं ये रचना नागारजुन की नहीं है बलकि इसको लिखा तिर लोचन सास्त्री ने तिर लोचन सास्त्री ने ठीक बाकी तुमने कहा था प्यासी पत्राई आखे और युगधारा ए नागा अरजुन की रचना है नेस्ट कुशन देखते हैं सबसे बड़ा सी पईया के रचनाकार कौन है तो इसका जो रचनाकार है वो बिरेंद्र जैन है आपसने नेस्ट कुशन देखते हैं भविस्षत कहा की रचनाकार कौन है तो भविस्षत कहा की रचनाकार धनपाल है आपसन सी नेस्ट कुशन देखते हैं मचली घर नामक काव संगरा के संपादक कौन है तो इसका जो सही बिगल होगा आपसन भी बीजे देव नराण साही नेस्ट मत मंजूल मातनोध किस कबदारा रचित इश्लोक कांस है तो इसका जो सही बिकलफ होगा आपसंसी तूलसी दास तो यहां पर जो सही है वो आपसंग ए बैधर्वी रीत में माधूर गुल पधान मिलता है बाकी गौडी रीत में माधूर नहीं मिलता है यह तीनों गलत है आपसंग ए सही है अगला प्रशन है भरत मुन ने गुड़ो की संख्या कितनी मानी है तो भरत मुन ने गुड़ो की संख्या दस मानी है रस निस्पत की विवेचना भाकत और भोजकत की कलपना किस आचाय ने की है तो इसकी जो कलपना की है भट नायक ने की है आपसंग बि नेस्पत की विवेचन और भट नायक ने साधारिकर सिधान्त भी दिया है तो नेस्पत की देखते हैं प्रियोजन वती लच्छडा का भेद नहीं है तो प्रियोजन वती लच्छडा का भेद जो नहीं है वो रूढ़ा नहीं है आपसे ने सारोपा होता है सुध्धा होता है गवड़ी होता है लेकिन रूढ़ा नहीं होता है आपसे ने सही है तक किस की तो इसका जो सई विकल्ब होगा या भट नायक ने कहा है चलिए नेर्ट ग्यूशन वेग्जानिक साहिली का तादप्रक किस साहिली से है तो बैग्यानिक साहिली का ताद पर बश्ट निष्ट साहिली से होती है आपसन भी साही है तो नेक्ट कुशन देखते हैं कुशन नमर 47 बिहारी हिंदी का विकास किस प्राकर्थिक अभ्रहन से माना जाता है तो मागदी अभ्रंच से बिहारी हिंदी का विकास माना जाता है Next question देखते हैं किस से हुआ तो कवरोई भासा का जो उदय हुआ था पश्मी हिंदी से हुआ है इस टेस्ट के पचास प्रश्ण पूरे होते हैं तो आपको एक टेस्ट सीरीज कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो प्रेटी सेट तो आप चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर कीजिएगा अ अब तक के लिए जहन